नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। कुछ ही दिन पहले हम्पी विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति प्रोफेसर एम एम कलबुर्गी के घर पे दो अनजान लोगों ने आके उनकी हत्या करी। प्रोफेसर एम एम कलबुर्गी कई सारे राष्ट्र पुरस्कारों से, उनको कई सारे राष्ट्र पुरस्कार भी मिले थे और वो एक रैशनलिस्ट थिंकर थे, एक वैज्ञानिक सोच को समाज के बीच में ले जाने की कोशिश करते थे। उन्हीं की हत्या के बारे में और उससे और जुड़े हुए मुद्दों पर के बारे में बात करने के लिए आज हमारे बीच प्रोफेसर डी रघुनंदन हैं, जो कि All India People's Science Network के पूर्व अध्यक्ष हैं। रघु, NewsClick में आपका स्वागत है। रघु, ये हत्या आपके हिसाब से, अभी खैर तो पुलिस की अपनी अभी तहकीकात चल रही है और उस पर कितना हम लोग बोल पा सकते हैं, लेकिन फिर भी आ, कुछ ऐसी ताकतें थीं जो प्रोफेसर एम एम कलबुर्गी से पहले भी उन्होंने अपनी आपत्ति व्यक्त करी थी उनसे कई बार और शायद उनको धमकियां भी दी थी, उसके बारे में अगर आप थोड़ा सा।
पुलिस तो खैर अपनी तहकीकात करेगी जैसे आपने कहा, पर तौर तरीके जो इस कत्ल में सामने आए हैं वो बहुत ही समान हैं जो डॉक्टर दाभोलकर की हत्या हुई थी पहले, उसके बाद सीपीआई के नेता गोविंद पानसरे की हत्या हुई है और अब प्रोफेसर कलबुर्गी की। बहुत समान समानता है, तो लगता है कि शायद वही लोग होंगे या इनके पीछे वही ताकतें होंगी। समानता और ये भी है कि इन सब तीनों ने कट्टरपंथी के खिलाफ अपनी आवाज़ उठाई थी, धार्मिक कट्टरपंथी के खिलाफ एक अपनी तर्क के प्रति बात रखी थी, वैज्ञानिक सिद्धांत के आधार पे जो रिसर्च किया था उसको सामने रखा था। और ये जो कट्टरपंथी ताकतें हैं, जो हिंदुत्ववादी कट्टरपंथ है, उनको ये बात पसंद नहीं थी। और जैसे आपने कहा, प्रोफेसर कलबुर्गी के खिलाफ कई सालों से धमकियां दी जा रही हैं विश्व हिंदू परिषद की तरफ से, बजरंग दल की तरफ से, और पुलिस का प्रोटेक्शन भी दिया गया था उनको, जो चंद हफ्ते पहले ही वो निकाल दिया गया था जब ये हत्या हुई थी। तो ये कोई नई बात भी नहीं है, और क्योंकि धमकियां दी गई हैं, हो सकता है ये धमकी भी अब पूरा कर दिया हो जिन ताकतों ने किया।
तो एक तरफ अगर हम देखें रघु कि एक तरफ तो जहां इनके इस हिंदुत्ववादी जो ताकतें हैं आज जो कहीं ना कहीं सत्ता केंद्र में सत्ता में भी हैं, कहीं ना कहीं जहाँ एक तरफ इनके ब्राह्मणवादी और हिंदुत्ववादी एक एजेंडे को या उनकी एक जो पूरी समझ है समाज की, अगर उस पर अगर आप सवाल उठाएँ तो उसके ख़िलाफ़ तो हमने देखा है, चाहे वो अंबेडकर पेरियार स्टडी सर्कल हो, उसको बैन कर देना, या फिर आ, कई ऐसे लोगों पर और उन पर हमले करना। लेकिन उसी के साथ साथ और मतलब ये भाषण जो चलते हैं रामजादे हरामजादे और अन्य इस तरह की जो सांप्रदायिक हरकतें ये लोग करते रहते हैं, लेकिन उसी के साथ साथ कहीं ये देख रहे हैं कि जो समाज के बीच में एक वैज्ञानिक सोच ले जाने की भी जो कुछ कार्यकर्ता थे, जो वैज्ञानिक आंदोलनों के साथ, रैशनलिस्ट आंदोलनों के साथ जो जुड़े हुए थे, उनके ऊपर भी, जैसे प्रोफेसर दाभोलकर की अगर हम बात करें, या फिर अभी कॉमरेड गोविंद पानसरे, या फिर अभी प्रोफेसर एम एम कलबुर्गी, तो क्या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो इनकी एक, जिसको हम अक्सर कहते हैं एक जातिवादी या ब्राह्मणवादी और हिंदुत्ववादी जो इनकी पूरी सोच है और समाज की जो समझ है, ये कहीं ना कहीं गैर वैज्ञानिक सोच जो है ये इसका एक अहम हिस्सा है?
हाँ, जो आप कह रहे हैं वो तो सही है, पर मुझे लगता है कि हमें शायद इसके पीछे भी एक कदम हटके उसको देखना चाहिए। आपको शायद याद होगा जब बाबरी मस्जिद के खिलाफ जो मुहिम छिड़ी थी और रथ निकाला गया था उस टाइम पे, तो कई लोग, साधु संत भी उसमें, उन्होंने कहा था कि ये जो दृश्य हमारे सामने दिखाया जा रहा है कि हिंदू धर्म ऐसे होता है और ऐसे होना चाहिए और इसमें ये मान्यता है कि ये सच नहीं है, हिंदू धर्म इसको ऐसे नहीं मानते, जिसके विपरीत कुछ नेता जो हिंदुत्ववादी नेता थे उन्होंने कहा कि हम धार्मिक हिंदुत्व का प्रचार करने नहीं आए हैं, हम एक राजनीतिक हिंदुत्व का प्रचार करने आए हैं। तो मैं जो धार्मिक उसूल हैं उनके ऊपर, उनके पीछे मैं इतना अहमियत नहीं देता हूँ कि वेद में क्या लिखा था या नहीं लिखा था, क्योंकि हमने देखा है कि जो आपने कहा कि साइंटिफिक थिंकिंग, रैशनलिस्ट थॉट, तर्कवादी जो विचारधारा के लोग हैं, वैज्ञानिक विचारधारा को सामने रखने वाले हैं, ये केवल उनके खिलाफ नहीं है। कलाकार लोग जो सांस्कृतिक उसमें काम करते हैं वो, वैज्ञानिक लोग, इतिहासकार, इन सब के ऊपर भी हमला हुआ है। जिन्होंने जो भी बात कही है जो इनको पसंद नहीं आता हिंदुत्ववादी तत्वों को, उनके ऊपर हमला किया जाता है, चाहे वो धर्म में सच हो या ना हो। मान लो आप प्रोफेसर कलबुर्गी का उदाहरण लें तो उन्होंने प्रोफेसर यू आर अनंतमूर्ति, जो कन्नड़ में बहुत महान लेखक हैं, उनके ऊपर भी हमला किया था इन ताकतों ने।
उन्होंने एक बात कही थी कि पूजा जो करते हैं मूर्ति पूजा के खिलाफ, उन्होंने बात की थी कि एक काफ़ी बड़ा मूवमेंट चला भी था कर्नाटक में मूर्ति पूजा के खिलाफ। उसको लेके ये लोग नाराज़ हुए गए। प्रोफेसर कलबुर्गी ने भी उसको समर्थन दिया प्रोफेसर अनंत मूर्ति की बात को लेके, और इन लोगों ने कहा जो इनकी यूजुअल भाषा होती है हर्टिंग दी हिंदू सेंटिमेंट्स करके उनके ऊपर हमला कर दिया। अब आपको याद हो गया स्वामी दयानंद सरस्वती ने बहुत बड़ी एक मुहिम इस देश में छेड़ा था डेढ़ सौ साल पहले पूरे आर्य समाज का। उन्होंने भी तो यही बात कही थी, तो वो भी तो हिंदू धर्म का हिस्सा है।
यही बात बोली थी, बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये मुझे लगता है कि ये हिंदू धर्म को लेके जो एक केंद्र बिंदु बनाते हैं वो अपनी मर्जी के हिसाब से उसको लगाते हैं। जो तालिबान करती है उस साइड में वही ये लोग करते हैं। अब तालिबान के बारे में भी आप कई जो इस्लामी स्कॉलर हैं वो भी कहते हैं कि भाई ये असली इस्लाम को लेके नहीं है बात, इनकी अपनी एक विचारधारा है, उसको थोपने वाली बात है। तो मेरे ख्याल से हमें इसके बारे में जोर देना चाहिए।
लेकिन रघु, सच्चाई ये है कि पूरे दक्षिण एशिया की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान में हमने अभी पीछे देखा शबीन महमूद के ऊपर की हत्या की गई, वहीं बांग्लादेश में अभिजीत रॉय और इस तरह के जो धर्मनिरपेक्ष ब्लॉगर्स थे उनके ऊपर हत्याएं उनके, और कहीं ना कहीं ये ट्रेंड अब हम हिंदुस्तान में भी देख रहे हैं। तो अगर ये जिस तरह की अब इसको इंटॉलरेंस बोलें या जो भी, लेकिन सच्चाई ये है कि कहीं ना कहीं ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में इन हत्याओं के बाद भी ये इस तरह की धर्मनिरपेक्ष आवाज़ें बंद हो गई, बल्कि ब्लास्फेमी लॉ में या उसके अलावा भी जो कट्टरपंथियों ने कई सारे लोगों को मारा है जिन्होंने ब्लास्फेमी के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ उठाई थी, लेकिन उसके बाद भी ये आवाज़ें बंद नहीं हुई हैं, बल्कि अब जो देखने को मिल रहा है पाकिस्तान में कि कहीं ना कहीं ये विरोध या प्रतिरोध की आवाज़ें बढ़ती जा रही हैं। और बांग्लादेश में तो खैर एक पूरा शाहबाग का आंदोलन हमने देखा। वहीं हिंदुस्तान में भी अगर एक छोटा सा उदाहरण मैं लूँ, या जैसे अंबेडकर पेरियार स्टडी सर्कल को जब बैन किया, जो एक अम्बेडकराइट विचारधारा पर, अम्बेडकरवादी विचारधारा पर एक कुछ दलित छात्रों का एक संगठन था आईआईटी में, तो उसके बैन होने के बाद देश भर में लोग उनके समर्थन में खड़े हुए। वहीं एफटीआई पर उन्होंने कुछ गजेंद्र चौहान और इस तरह के चार और लोग थोपने की कोशिश करी, तो देश भर में लोग एफटीआई के छात्रों की हड़ताल में समर्थन में खड़े हुए हैं। या मेरी ही फिल्म पर कुछ दिन पहले हमला हुआ तो देश भर में लोगों ने उसके विरोध में स्क्रीनिंग्स आयोजित करी। तो क्या आप ये उम्मीद कर रहे हैं, और क्या इसमें क्या, या फिर मैं कुछ ज़्यादा ही सकारात्मक हो रहा हूँ यहाँ पर, कि या फिर आप ये उम्मीद सही में कर रहे हैं कि इसी तरह से वैज्ञानिक वैज्ञानिक समाज जो है हमारे देश में, क्या उनकी तरफ से इस तरह की ऐसी हत्याओं या ऐसे हमलाओं के हमलों के खिलाफ इस तरह की आवाज़ निकल कर आएगी?
बिल्कुल निकल के आएगी। अब ये अलग बात है कि वैज्ञानिक, अगर आप वैज्ञानिकों की बात करेंगे, आईआईटी में हो या इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस में हो, तो ज़्यादातर वैज्ञानिक हमारे देश में अभी भी सरकारी संस्थाओं में काम करते हैं। तो थोड़ा सा दबाव तो उनके ऊपर रहता ही है। तो वो आपके साथ जब बैठ के बात करेंगे तब विरोध सामने आएगा। पब्लिक में शायद इतनी बात सफाई से ना आए क्योंकि वो थोड़ा सा डर है कि हमारे खिलाफ कहीं वो कार्रवाई ना हो, हमें साइड में ना किया जाए। पर मुझे लगता है कि हमें इससे भी बाहर निकल के सोचने की ज़रूरत, मैं दोबारा यही कहूँगा कि ये केवल वैज्ञानिक दृष्टिकोण के खिलाफ नहीं है, ये केवल तर्कवाद के खिलाफ इनकी मुहिम नहीं है, ये अपने बात को मनवाने की जो ज़बरदस्ती करके मनवाने की बात है, उसकी प्रक्रिया है।
ज़बरदस्ती
तो ये लेखक, ये आर्टिस्ट, बाकी आर्टिस्ट, इतिहासकार, इन ये सब इसी प्रेशर में काम कर रहे हैं आज। और केवल ये नहीं, लड़के और लड़कियां बस में इकट्ठे जा रहे हैं, उनके ऊपर हमला हो रहा है। आप पार्क में बैठे हैं तो उसके ऊपर हमला हो रहा है, कोई वैलेंटाइंस डे हो रहा है वहाँ पे, कोई रेस्टोरेंट में बैठा है वहाँ पे, कोई एक बियर पी रहा है तो उसके ऊपर।
वैलेंटाइंस डे पर साथ
तो हर जगह एक रहन सहन, एक सोचने का ढंग, उसके ऊपर हमला है। इसलिए मैंने कहा इसका क्लोजेस्ट जो आप पैरेलल देख पाओगे वो तालिबान में है। आप बाजार में नहीं जाएंगे, आप ऐसे पोशाक नहीं पहनेंगे, इसी प्रकार का ये चलेगा। ये कब तक चलेगा?
खास करके जहाँ एक तरफ मतलब एक मॉडर्न,
कई पत्रकार, कमेंटेटर इस बात के ऊपर जोर देते आ रहे हैं कि इस सरकार का गठन जनता ने इनको वोट इसीलिए दिया कि जनता ये उम्मीद करती है कि भारत का विकास अब तेज़ी से हो और भारत खूब तरक्की करे, दुनिया में आगे बढ़े। वैज्ञानिक दृष्टिकोण अगर नहीं होगा, विज्ञान और तकनीक पे नहीं होगा, उद्योग अगर आपके नहीं बनेंगे तो तो ये नहीं होने जा रहा। अब जितने देश में आप देखोगे जहाँ पे एक जिहादी माहौल बनाया गया है, आईएस का दौर चला है या तालिबानाइजेशन जहाँ हो रहा है, वहाँ पे तो आपको ये नहीं दिखता। एडवांसिंग इकोनॉमिक ग्रोथ वो तो नहीं दिखता आपको, आर्थिक स्थिति में आगे बढ़ना, यूरोप के समान होना। तो ये भी दोनों तरफ ये खींचेंगे। एक तरफ जनता सोचेगी कि हम आगे बढ़ रहे हैं आधुनिकता की तरफ, जो विकसित देश हैं उनकी तरह हम बनेंगे, और दूसरी तरफ पिछड़ापन उनको पीछे खींचता जाएगा। ये कहीं ना कहीं ये अंदर अंतर्द्वंद जो है ये सामने आएगा और ये दबाव डालेगा। और इसीलिए मेरा मानना यह है कि जितने हम इस अंतर्द्वंद को समझें और जितनी इसका फैलाव हम देखें कि आगे बढ़े, कितने हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ये असर करेगा। ये केवल एक वैज्ञानिक का सवाल नहीं है या एक तर्कवादी ताकतों का ये सवाल नहीं है, ये आपका और हमारा रोज़मर्रा की ज़िंदगी का सवाल है।
लेकिन रघु आ, तो फिर क्या मैं ये मान सकता हूँ कि हिंदुस्तान की जो एक परंपरा रही है आ, एक विभिन्नता की परंपरा रही है एक और कहीं ना कहीं पूरे दक्षिण एशिया में ही अगर हम देखें तो मतलब अलग अलग संस्कृतियाँ अलग अलग धर्म अलग अलग भाषाएँ कहीं ना कहीं साथ आके अलग अलग देशों को मुल्कों को बनाती है। तो क्या इस एक अगर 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 हिंदुस्तान की कोई संस्कृति है तो ये लोग तो संस्कृति संस्कृति के नाम पर एक पूरा मतलब इन्होंने इंडस्ट्री खड़ी की हुई है, लेकिन अगर सही मायने में हिंदुस्तान की संस्कृति है तो वो विभिन्नता में है और वो टॉलरेंस में है। तो क्या आपको लगता है कि ये असली संस्कृति को बचाने के लिए और कहीं ना कहीं लोग और इस इस तरह का ये जो एक कट्टरपंथी और जो एक एक सोच हिंदू धर्म के नाम पर या हिंदुस्तानी संस्कृति के नाम पर जो एक धारा पूरे देश पर थोपना चाह रहे हैं, कहीं ना कहीं देश, कहीं ना कहीं जनता इसको कहीं नकारेगी।
ज़रूर नकारेगी, क्योंकि ये चल नहीं सकता, हमारे सभ्यता के ख़िलाफ़ है। जो ये लोग मान के चल रहे हैं, जो तालिबान की हमने बात की, वो कहीं ना कहीं छुप के कुरान के पीछे छुप के कि यहाँ ये लिखा है कुरान शरीफ में, उसके पीछे छुप के ये बात करते हैं। यहाँ पे वो भी नहीं है, तो ये केवल अपनी ही बात है। और कई इतिहासकारों ने ये दिखाया है। तो मुझे लगता है ये कहीं डेफिनेटली ये सामने आएगा, ये ज़्यादा देर ये चल नहीं सकता। पर इसीलिए जो हमें अब दिख रहा है, पहले तो केवल बातचीत से इसकी खिलाफत करते थे, अब जो है वो अब ज़ोर ज़बरदस्ती फिज़िकली कत्ल तक पे उतरे हैं, क्योंकि उनको दिख रहा है कि जब तक और ज़ोर ना लगाया जाए लोग इसको मानेंगे नहीं। पर ये भी मतलब जो है वापस उन्हीं पे रिबाउंड होएगा, ये मेरा मानना है।
चलिए इसी सकारात्मक नोट पर आज की बात हम ख़त्म करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया रघु।